फंडा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 26 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। तो हमारे PDF कोर्स से संबंधित यदि आपकी कोई क्वेरी है, कोई भी डाउट है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 25 मई को पढ़े गए करंट अफेयर्स क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन द्वारा शुरू किए गए initiative Indo Pacific economic framework में पार्टिसिपेट किया है टोक्यो, जापान में। उत्तर प्रदेश सरकार ने energy and urban development departments में पब्लिक ग्रीवेंसेस के निपटान के लिए संभव पोर्टल लॉन्च किया है। आपको जानना चाहिए, भारत ने 2021-22 में अब तक का highest ever total foreign direct investment यानी कि एफडीआई रिसीव किया है और इसकी वैल्यू रही 83.57 बिलियन यूएस डॉलर। बीपी कनुंगो ये आरबीआई द्वारा सेटअप 6 मेंबर कमेटी को की अध्यक्षता करेंगे। आपको बता दें, ये कमेटी आरबीआई द्वारा जो रेगुलेटेड एंटिटीज़ हैं वो किस तरह की कस्टमर सर्विस प्रोवाइड कराते हैं उसको रिव्यू करेगी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एक्सप्रेस क्रेडिट नाम से एक लोन प्रोडक्ट अपने योनो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लॉन्च किया है। एचडीएफसी बैंक ने को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड्स लॉन्च करने के लिए रिटेलियो के साथ पार्टनरशिप की। आपको जानना चाहिए, यूपीए पेमेंट सर्विसेज ऑफर करने के लिए आरबीएल बैंक ने अमेजॉन पे के साथ टाई अप किया है। आईडीबीआई बैंक ने एजेस इंश्योरेंस इंटरनेशनल के साथ एक शेयर परचेस एग्रीमेंट साइन किया, जिसके तहत IDBI bank Ageas Federal Life Insurance में 580.2 करोड़ रुपए में 25% अपने जो स्टेक है उनको सेल करेगा। उड़ीसा गवर्नमेंट ने ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार सर्वे की शुरुआत की है और ये जो ट्वेल्थ सेंचुरी श्री जगन्नाथ टेम्पल है इसके कंस्ट्रक्शन से, इसके चारों तरफ जो कंस्ट्रक्शन कार्य चल रहा है उससे संबंधित है। मैनचेस्टर सिटी ने एस्टन विला को हराकर प्रीमियर लीग टाइटल जीता है। स्काई रूट एरोस्पेस ने विक्रम वन रॉकेट की जो थर्ड स्टेज है इसका फुल ड्यूरेशन टेस्ट फायरिंग जो है सफलतापूर्वक की है।
Council of Scientific and Industrial Research, Indian Institute of Integrative Medicine, इसने जम्मू एंड कश्मीर में लेवेंडर फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया। आपको जानना चाहिए इंडिया जल्द ही made in India TB infection skin test जिसका नाम है CTB, इसको इंट्रोड्यूस करेगा। इंडिया और जॉर्डन ने फर्टिलाइजर्स सेक्टर में कोऑपरेट करने के लिए एग्रीमेंट साइन किया है। साथ ही जो eighth international day of yoga होगा 21 जून 2022 को, तो ये जो ऑर्गेनाइज किया जाएगा ये मैसूर सिटी कर्नाटक में किया जाएगा, जो मेन वेन्यू इसका रहने वाला है। चलिए अब 26 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स देख लेते हैं। Which state government signed an MOU with BPCL for renewable energy projects? किस राज्य सरकार ने अक्षय ऊर्जा परियोजनाओं के लिए BPCL के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा उत्तराखंड। तो उत्तराखंड गवर्नमेंट ने new and renewable energy projects के लिए भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी BPCL के साथ MOU साइन किया है। अच्छा, उत्तराखंड से संबंधित एक और करंट अफेयर है, वो भी मैं इसी के साथ क्लब कर दे रहा हूँ ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे। तो देखिए, उत्तराखंड फर्स्ट स्टेट बन गया है कंट्री में जिसने हेल्थ केयर सेक्टर में ड्रोन्स को जो है लॉन्च किया है या फिर रोल आउट किया है। तो रेड क्लिफ लैब्स, इस कंपनी ने क्या किया है, उत्तराखंड के उत्तरकाशी और देहरादून के बीच में ड्रोन कॉरिडोर जो है ओपन किया है। यानी कि देखिए, उत्तरकाशी जो है पहाड़ी इलाके में आता है और देहरादून आता है वैली में, प्लेन इलाके में। तो इनके बीच की दूरी काफ़ी है और टाइम लगता है अगर सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाना हो तो। जो हल्का सामान है, जैसे कोई मान लीजिए उत्तरकाशी से कोई ब्लड सैंपल भेजना है या फिर कोई मेडिसिन भेजनी है इमरजेंसी रूप में, तो वो अब ड्रोन की सहायता से भेजी जा सकती है। हाल ही में अगर हमने करंट अफेयर्स देखें जो उत्तराखंड के पढ़े, तो उत्तराखंड सीएम ने करप्शन फ्री उत्तराखंड ऐप 1064 को लॉन्च किया। साथ ही उत्तराखंड सरकार ने एक्स सर्विसमैन और यंगस्टर्स के लिए हिम प्रहरी स्कीम लॉन्च करने की घोषणा की। और department of animal husbandry and dairying, इसने one health pilot project Uttarakhand में लॉन्च किया है। तो ये तीनों ही जो करंट अफेयर्स हैं हमने एमसीक्यू फॉर्मेट में पढ़े हुए हैं, यहाँ पर आपके रिवीजन पर्पस के लिए बताए गए हैं। PM Narendra Modi has reconstituted the Inter State Council and the Standing Committee of the Inter State Council. Which Union Minister will be the chairman of the Standing Committee? पूछ रहे हैं कि पीएम नरेंद्र मोदी ने अंतर्राज्य परिषद और अंतर्राज्य परिषद की स्थायी समिति का पुनर्गठन किया है, कौन से केंद्रीय मंत्री स्थायी समिति के अध्यक्ष होंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है अमित शाह। स्थायी समिति यानी स्टैंडिंग कमेटी की बात कर रहे हैं इस क्वेश्चन में, इसके अध्यक्ष अमित शाह होंगे। चलिए जानते हैं।
तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इंटर स्टेट काउंसिल को रिकॉन्स्टिट्यूट किया है, यानी इसका पुनर्गठन किया है और इस इंटर स्टेट काउंसिल के chairman prime minister Narendra Modi होंगे। साथ ही जितने भी राज्य हैं उनके चीफ मिनिस्टर और सिक्स यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर भी इसके मेंबर रहेंगे इंटर स्टेट काउंसिल के। साथ ही टेन यूनियन मिनिस्टर्स भी परमानेंट इनवाइटीज रहेंगे। साथ ही आपको जानना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने standing committee of the council इसको भी रिकॉन्स्टिट्यूट किया है, इसको भी पुनर्गठित किया है और इसके चेयरमैन होंगे होम मिनिस्टर अमित शाह। आपको जानना चाहिए इंटर स्टेट काउंसिल ये रिकमेंडेटरी बॉडी है और इसका कार्य ये रहता है कि यूनियन और स्टेट के बीच में जो कॉमन इंटरेस्ट है उसके बारे में डिस्कस करना, दोनों की हितों का जो है संरक्षण करना और राज्यों में मतलब राज्यों एक एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच में कोई इशू चल रहा है या फिर किस तरह से उन दोनों को बेनिफिट प्रोवाइड किया जा सकता है किसी पर्टिकुलर मैटर पर, तो उस तरह की रिकमेंडेशन ये अपनी देता है। The central government has reconstituted the Central Advisory Board of Archaeology for a period of how many years? केंद्र सरकार ने कितने वर्ष की अवधि के लिए पुरातत्व पर केंद्रीय सलाहकार बोर्ड का पुनर्गठन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा थ्री इयर्स। तो देखिए हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने Central Advisory Board on Archaeology यानी कि सी ए बी ए इसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया है। आपको बता दें इसकी लास्ट मीटिंग सात साल पहले हुई थी। तो देखिए जो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है तो इसने इस बोर्ड को रिकॉन्स्टिट्यूट किया है और कल्चर मिनिस्टर जो है हमारे वो इसके चेयरपर्सन रहेंगे। जो Central Advisory Board on Archaeology है इसके चेयरपर्सन कौन रहेंगे? कल्चर मिनिस्टर। साथ इसमें कल्चर मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स भी होंगे, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के भी जो है इसमें ऑफिशियल्स शामिल रहेंगे। और ये जो बोर्ड बनाया गया है तीन साल के लिए बनाया गया है और ये जो बोर्ड है इसका ये साल में जो है एक बार जो है बैठक करेगा। अच्छा, ये पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण है जब बात हो रही है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, तो आपको जानना चाहिए इसकी स्थापना 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा की गई थी और ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत आता है। अलेक्जेंडर जो है ये फर्स्ट डायरेक्टर जनरल रहे हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। ये कई बार पूछा जाता है, इवन पीसीएस में अलग अलग स्टेट के पीसीएस में पूछा जाता है कि ये जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसके फर्स्ट डायरेक्टर जनरल कौन थे, और एक्सपेरिमेंट जो है गलत भी करके आते हैं, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। और जो ये अलेक्जेंडर है इनको father of the Indian archaeology के नाम से भी जाना जाता है।
Name the India's Union Health Secretary who has been appointed as the chairperson of Committee B at the 75th World Health Assembly. Bharat के केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव का नाम बताइए जिन्हें पिचहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा में समिति बी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा राजेश भूषण। तो देखिए इंडिया हमारे देश के जो यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी हैं राजेश भूषण, तो इन्हें जो सेवेंटी फिफ्थ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली हो रही है जेनेवा स्विट्जरलैंड में, यहाँ पर कमिटी बी, ये नाम है कमेटी का, कमिटी बी, इसका चेयरपर्सन नियुक्त किया गया है। अच्छा, आपको ये भी जानना चाहिए जो ये पिचहत्तरवीं वर्ल्ड हेल्थ असेंबली जो जेनेवा स्विट्जरलैंड में चल रही है, इसका थीम क्या है? इसका थीम है health for peace, peace for health. काफ़ी महत्वपूर्ण थीम है, याद रखिएगा। तो जो ये कमेटी बी है ये जनरली जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल मैटर्स है उसको डिस्कस करता है। बाकी आप जानते हैं डब्ल्यू एच ओ में वन नाइन्टी फोर मेंबर स्टेट्स हैं। और कमेटी ए, ये तो कमेटी बी की बात होगी, अगर हम कमेटी ए की बात करें तो ये टेक्निकल और हेल्थ मैटर्स से संबंधित डिस्कशन करता है। Which edition of Indian Navy Bangladesh Navy bilateral exercise Bongo Sagar commenced at Port Mongla Bangladesh? भारतीय नौसेना का कौन सा संस्करण बांग्लादेश नौसेना द्विपक्षीय अभ्यास बोंगो सागर पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में शुरू हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। ये इस तरह से होगा कि भारतीय नौसेना और बांग्लादेश नौसेना के द्विपक्षीय अभ्यास बोंगो सागर का कौन सा संस्करण पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में शुरू हुआ है। ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी है थर्ड। तो देखिए इंडियन नेवी और बांग्लादेश नेवी का बायलेटरल एक्सरसाइज है बोंगो सागर, ये पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में शुरू हुआ है और थर्ड एडिशन ये इस बार रहने वाला है। भारत की ओर से इंडियन नेवल शिप कोरा और सुमेधा इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। Paramporul super computer inaugurated at which institute? Paramporul super computer का उद्घाटन किस स्थान में हुआ, किस स्थान पर किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा एनआईटी तिरुचिरापल्ली। चलिए जानते हैं। तो Paramporul state of the art super computer है, इसको इनॉग्रेट किया गया है एनआईटी तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में। महत्वपूर्ण है अभी क्वेश्चन। और ये किस मिशन के तहत किया गया है? नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत, जो कि ministry of electronics and information technology और department of science and technology का एक जॉइंट इनिशिएटिव है। अच्छा, इससे पहले हम ये पढ़ चुके हैं कि परम शक्ति जो पेटाफ्लॉप्स 1.6 पेटाफ्लॉप्स सुपर कंप्यूटर है, इसको भी आईआईटी खड़गपुर में इनॉग्रेट किया गया है। और परम प्रवेगा इसको आईआईएससी बेंगलोर में इनॉग्रेट किया गया और परम गंगा इसको आईआईटी रुड़की में इनॉग्रेट किया गया है। तो तीनों याद रखें, परम गंगा, परम प्रवेगा, परम शक्ति, और साथ साथ अभी हमने पढ़ा परम पोरुल।
Who led the Team India at the World Economic Forum in Davos from 23rd to 25th May 2022? 23 से 25 मई 2022 तक दावोस में विश्व आर्थिक मंच में टीम इंडिया का नेतृत्व किसने किया है? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा पीयूष गोयल। तो टीम इंडिया का मतलब है यहाँ से कि भारत की ओर से जो डेलीगेशन गया है यहाँ पर, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में, इसको किसने लीड किया है? तो पीयूष गोयल ने किया है। आपको बता दें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की फिर से अब एनुअल मीटिंग होने लग गई है, कोविड के कारण बाधित थी। तो ये कहाँ पर होती है? दावोस, स्विट्जरलैंड में। और थीम क्या रहा? वर्किंग टुगेदर रिस्टोरिंग ट्रस्ट, महत्वपूर्ण है ये थीम, और इससे पहले वाला जो मैंने आपको थीम बताया था वो। तो भारत का तो उसमें काम बाई-, 22 से 25 तक ही था, और जबकि ये मीटिंग चल रही है 22 से 26 तक। बाकी पीयूष गोयल जो कि union minister of commerce and industry, consumer affairs and food and public distribution and textiles हैं, इन्होंने भारत का जो डेलीगेशन है उसको यहाँ पर जो है, अ, लेट किया है। अच्छा, आपको जानना चाहिए इस साल वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के भी जो है 50 साल पूरे हो रहे हैं, साथ ही भारत के साथ जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का कोलेबोरेशन है उसके भी 35 साल पूरे हो रहे हैं। Which institution has announced Sangeeta Kalanidhi Award winners for the years 2020, 2021 and 2022? किस संस्थान ने वर्ष 2020, 2021, 2022 के लिए संगीत कलानिधि पुरस्कार विजेताओं की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा म्यूजिक एकेडमी। तो देखिए मद्रास म्यूजिक एकेडमी जो कि चेन्नई में, इसने संगीता कलानिधि अवार्ड के जो विनर्स हैं 2020, 21, 22 इनको अनाउंस किया है। तो देखिए कौन-कौन है, नेवेली आर संथना गोपालन है और ये 2020 के लिए, थिरुवरूर है 2021 के लिए, और लालगुड़ी जी जे आर कृष्णन है और जी जे आर विजयलक्ष्मी ये 2021 के लिए है, ये बा-, 22 के लिए है। बाकी संगीत कला आचार्य अवार्ड भी दिए गए हैं यहाँ पर किवल्लूर जी को और डॉक्टर रीता रजन को और आर एस जयलक्ष्मी जी को। Which state launch the Olympic values education programme? किस राज्य ने ओलंपिक मूल्य शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा उड़ीसा। तो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक, उन्होंने Olympic values education programme which is a pilot project aiming at disseminating principles based curriculum to aid children's active, healthy and responsible citizen, इसको लॉन्च किया है। तो उड़ीसा से संबंधित हमने हाल ही में काफ़ी करंट अफेयर पढ़े थे, इसलिए अब दोबारा इसको रिपीट नहीं करेंगे, सीएम गवर्नर ये सब रिपीट नहीं करेंगे, आपको याद भी होंगे। आगे बढ़ेंगे। Global report on assistive technology GREAT has been launched by, सहायक प्रौद्योगिकी पर वैश्विक रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च की गई? सही आंसर ऑप्शन सी है डब्ल्यू एच ओ एंड यूनिसेफ, यानी कि बोथ ए एंड बी।
चलिए जानते हैं। तो हाल ही में पहली global report on assistive technology, जिसे ग्रेड भी आप कह सकते हैं, ये लॉन्च किया गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO और United Nations Children Fund UNICEF के द्वारा। यूनिसेफ ही लिखा है ना मैंने, हाँ यूनिसेफ के द्वारा। तो देखिए जो 2018 में seventy first World Health Assembly resolution जो लिया गया था, उसके दौरान ये रिपोर्ट जो है लॉन्च की गई थी। तब भी मतलब global report on assistive technology तब तो लॉन्च नहीं की गई थी, तो पहला एडिशन है। मेरा मतलब ये है कि 2018 में जो इकहत्तरवीं वर्ल्ड हेल्थ असेंबली रेजोल्यूशन जो हुआ था, तो उसके जो परिणाम निकले, उस रेजोल्यूशन के जो परिणाम निकले, ठीक है, जो उसका कंक्लूजन निकला, तो उसी को इस रिपोर्ट में दर्शाया गया है। इसमें बताया गया है कि 90% ऐसे लोग जिन्हें असिस्टिव टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, उनके पास ये असिस्टिव टेक्नोलॉजी नहीं है। अभी असिस्टिव टेक्नोलॉजी क्या होता है? असिस्टिव टेक्नोलॉजी इस तरह का कोई भी item, piece of equipment, software program और प्रोडक्ट सिस्टम होता है, जिससे जो डिसेबल पीपल हैं, जो दिव्य जन हैं, है ना, जो डिसेबल हैं, जो डिसेबल आप समझ रहे होंगे, तो वो अपना काम नहीं कर सकते, पर असिस्टिव टेक्नोलॉजी के तहत जो उनके कार्य हैं उसमें थोड़ा सहूलियत हो जाती है, थोड़ी आसानी हो जाती है। जो दिव्यांग हैं, दिव्यांग बोलते हैं ना इसको, दिव्यांग शब्द दिया गया है डिसेबल पर्सन्स के लिए। जैसे प्रोस्थेटिक्स हो गया, ब्रेसेस, वॉकर्स होते हैं ना, जो डिसेबल पे होते हैं वॉकर्स लेकर चलते हैं, स्पेशल स्विचेज हो गया, स्पेशल पर्पस कंप्यूटर्स हो गए, स्क्रीन रीडर्स हो गए, स्पेशलाइज्ड करिकुलर सॉफ्टवेयर हो गए, तो इन सभी को बोलते हैं असिस्टिव टेक्नोलॉजी, डिसेबल पीपल्स की जो कार्य को आसान बना दे। Which space sector startup has successfully tested green satellite propulsion? किस अंतरिक्ष क्षेत्र के स्टार्टअप ने ग्रीन उपग्रह प्रणोदन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, बेलाट्रिक्स एरोस्पेस। तो बेंगलुरु बेस्ड बेलाट्रिक्स एरोस्पेस, इसने eco friendly propulsion system launch किया है सैटेलाइट्स के लिए, जिसके तहत जो फ्यूल एफिशिएंसी है, ठीक है, उसकी जो पोटेंशियल है वो 20% तक बढ़ जाएगी। Hockey team of which state won the Hockey India sub junior women's national championship 2022? किस राज्य की हॉकी टीम ने हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 जीती? सही आंसर ऑप्शन बी है हरियाणा। तो हरियाणा ने यहाँ पर झारखंड को 2-0 से फाइनल में हराया है और Hockey India sub junior women's national championship 2022 जो कि मणिपुर के इम्फाल में हुई है, इसको जीत लिया है। Union Minister for Education and Skill Development launched the North East Research Conclave 2022 at which place? केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री ने किस स्थान पर नॉर्थ ईस्ट रिसर्च कॉन्क्लेव 2022 का शुभारंभ किया? सही आंसर ऑप्शन डी है गुवाहाटी।
तो देखिए union education and skill development minister Dharmendra Pradhan, इन्होंने आईआईटी गुवाहाटी आसाम में नॉर्थ ईस्ट रिसर्च कॉन्क्लेव 2022 का उद्घाटन किया है। अब इस पूरी जब मैंने इनका पूरा स्पीच देखा, जो एड्रेस इन्होंने किया, उसमें कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं था जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए क्वेश्चन इतना ही रखा गया है। तो आप इतना एक्सप्लेनेशन देखकर ये मत सोचा कीजिए कि एक्सप्लेनेशन जो है सही से प्रोवाइड नहीं किया गया। मैं आपको अगर बताऊं तो सबसे बेस्ट एक्सप्लेनेशन मैं आपके लिए लेके आता हूं जो आपके लिए महत्वपूर्ण होता है, है ना। कई पॉइंट्स मैं आपके साथ ऐड भी कर देता हूं अपनी तरफ से भी। तो इसमें केवल आपके लिए इतना ही जानना जरूरी है। अब इस कॉन्क्लेव में डॉक्टर जो ये धर्मेंद्र प्रधान है, इन्होंने क्या बातें कही है ये हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए इसका एक्सप्लेनेशन केवल इतना ही है। Investment incentive agreement signed between the government of India and which country's government. Bharat सरकार और किस देश की सरकार के बीच निवेश प्रोत्साहन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? सही आंसर ऑप्शन बी है the United States. The government of India और government of the United States of America, इन्होंने टोक्यो जापान जहाँ पे क्वाड लीडर्स मिले हाल ही में, यहाँ पर इन्होंने इन्वेस्टमेंट इंसेंटिव एग्रीमेंट IIA को साइन किया है। आपको बता दें जो ये IIA है, इन्वेस्टमेंट इंसेंटिव एग्रीमेंट, ये उन्नीस सौ सत्तानवे में 1997 में साइन किया गया था और अब ये जो है नए वाला साइन किया गया है, तो ये इस 1997 वाले को सुपरसीड कर रहा है। India's frontline health workers और ASHAs become one of the recipient of WHO's Global Health Leaders Award 2022. How many ASHA workers does India have? Bharat के फ्रंट लाइन स्वास्थ्य कार्यकर्ता या आशा WHO के ग्लोबल हेल्थ लीडर्स अवार्ड 2022 प्राप्त करने वालों में से एक बन गई हैं। भारत में कितनी आशा कार्यकर्ता हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 10 लाख। तो देखिए 10 लाख या फिर 1 मिलियन जो आशा वर्कर्स हैं, आशा मतलब accredited social health activist. Bank exam में भी एक बार पूछा गया था इसके फुल फॉर्म से संबंधित क्वेश्चन, तो याद रखेंगे। तो जो आशा वर्कर्स हैं तो हेल्थ केयर डिलीवरी में जो है अपने महत्वपूर्ण योगदान के लिए इन्हें सेवेंटी फिफ्थ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में ग्लोबल हेल्थ लीडर्स अवार्ड 2022 प्रदान किया गया है। केवल इन्हें यही नहीं है जिन्हें प्रदान किया गया, बल्कि 6 रेसिपिएंट हैं जिन्हें ये दिया गया है, और भी 5 हैं इनके अलावा जिन्हें दिया गया है। कभी-कभी एग्जाम में आप क्वेश्चन ऐसा भी पूछ लेते हैं कि टोटल कितने को दिया गया है, कि भारत की ओर से आशा को दिया गया है, है ना, जो आशा है ये इनको दिया गया, इनके अलावा और कितने को दिया गया, तो आंसर होगा 5। अगर टोटल पूछें तो 6। बाकी अगर हम आशा की बात करें, आप सभी जानते होंगे जो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन है, इसका एक की कंपोनेंट है आशा। आशा कौन होती है? ये trained female community health activist होती हैं, जो कि किसी जो कम्युनिटी है, जो लोग हैं, है ना, उनको हेल्थ सेक्टर से जोड़ने में सहायता करती है।
प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। In which state or UT is Nechiphu tunnel being excavated? Arunachal Pradesh. National endangered species day is observed on which day? तो ये मई महीने के थर्ड फ्राइडे को मनाया जाता है, इस बार 20 मई को मनाया गया। Gyanvapi Mosque recently in news is located in which city? Varanasi, Uttar Pradesh. In May 2022, which two countries submitted a joint application to join NATO? Answer is Finland and Sweden. Recently, which country identified its first case of wild poliovirus type 1 in 30 years? Answer is Mozambique. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए हैं, इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। Karti Chidambaram calls CBI crackdown a witch hunt. तो यहाँ पर हमारा शब्द क्या है? Witch hunt. चलिए एक और देख लेते हैं इस संबंधित। If not harassment witch hunt then what is it? Karti Chidambaram on latest CBI case. तो हमारा शब्द है विच हंट। कार्ति चिदम्बरम को आप जानते होंगे, जो कांग्रेस के लीडर हैं, पी चिदम्बरम उनके बेटे हैं और इनके पीछे जो है सीबीआई रहती है। तो फिर से अब सीबीआई ने इनके खिलाफ फ्रॉड का या फिर चीटिंग का इस तरह कोई केस दर्ज किया है, ठीक है, इनसे पूछताछ वगैरह भी करेगी। तो उसी को कह रहे हैं कार्ति चिदम्बरम कि ये जो है जो सीबीआई कर रही है ना, ये विच हंट है। If not harassment witch hunt then what is it? ये हरासमेंट नहीं है या फिर विच हंट नहीं है तो ये क्या है? ये कह रहे हैं कार्ति चिदम्बरम, जो हाल ही में सीबीआई का केस इन पर हुआ है उसको। तो विच हंट का मतलब क्या होता है? A witch hunt is an attempt to find and punish a particular group of people who are being blamed for something, often simply because of their opinions and not because they have actually done anything wrong. तो विच हंट का मतलब क्या होता है? अगर कार्तिक चिदम्बरम की बात करें तो ये कह रहे हैं कि विच हंट किया जा रहा है मुझको, यानी कि मेरी कोई गलती नहीं है, मेरी गलती केवल इतनी है कि मैं जो है दूसरी पार्टी से आता हूँ और सरकार के खिलाफ मेरे जो पिताजी हैं वो आवाज़ उठाते हैं, ठीक है, इसलिए मुझको जो है यहाँ पर फंसाया जा रहा है, विच हंट मेरी की जा रही है, मेरी कोई गलती नहीं है, बस मेरी इतनी गलती है कि जो मेरे पिताजी हैं वो जो बीजेपी सरकार है उसके खिलाफ जो है कदम उठाते हैं, अखबारों में लिखते हैं, तो उसी वजह से मुझको डराया धमकाया जा रहा है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं एक और news, witch hunt of BJP workers continues in Mamata Banerjee's West Bengal, Dharmendra Pradhan after death of BJYM worker Arjun Chaurasia. तो देखिए जो बीजेपी का जो युवा मोर्चा है उनके कोई वर्कर होंगे अर्जुन चौरसिया, तो उनकी डेथ हो गई, उनका मर्डर कर दिया गया। तो बीजेपी की जो धर्मेंद्र प्रधान है वो कह रहे हैं कि बीजेपी वर्कर्स का जो है विच हंट किया जा रहा है वेस्ट बंगाल में, यानी कि क्योंकि वो विरोधी हैं तो इसलिए उनको चुन चुन कर जो है मारा जा रहा है, या फिर आप कुछ भी कह सकते हैं फंसाया जा रहा है, या फिर उन्हें अरेस्ट किया जा रहा है, उसको बोलते हैं विच हंटिंग।
अच्छा, कल एक ये मैसेज भी आया कमेंट में, कल मेरा E S I C M T S pre qualify हो गया अच्छे मार्क्स से, आपके सी ए लेक्चर्स ने मेरी काफ़ी हेल्प की है, थैंक यू। तो अच्छा, ये जो एक चीज़ मैंने देखी है पिछले डेढ़ से दो साल में, मेरे पास कई एस्पिरेंट्स के मैसेज आए टेलीग्राम पर जिनका सिलेक्शन हो गया है, और वो एस्पिरेंट्स रहे जो काफ़ी एक्टिव रहते थे वीडियोस में। अब ये एस्पिरेंट हैं और भी एस्पिरेंट हैं जो डेली आंसर करते हैं, इनकी अगर मैं बात करूँ तो ये भी डेली आंसर करते हैं, देख लेना आप। इन्हीं के अलावा और भी कई सारे एस्पिरेंट्स हैं, पंद्रह से बीस ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो डेली आंसर करते हैं, और मुझे पूरा भरोसा है कि उनका भी जल्द कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि ये जो आपकी कंसिस्टेंसी है, जो आपकी कॉन्टिन्यूटी है, यही आपको आगे लेकर जाती है। तो इसलिए आप लोग जो भी वीडियोस देख रहे हैं, आप पार्टिसिपेट किया कीजिए, एक्टिव रहा कीजिए। अब देखिए आजकल एग्ज़ाम हो रहे हैं, जैसे आरबीआई ग्रेड बी का है या फिर और कोई एग्ज़ाम है, तो आजकल करंट अफेयर्स ही देखना छोड़ दिया है, उसी तैयारी में लगे हैं। क्या आप अपने पूरे दिन से बीस मिनट नहीं निकाल सकते, बीस से पच्चीस मिनट नहीं निकाल सकते? भले ही आपका पेपर कल हो, पर आप आज के करंट अफेयर्स आपको मिस नहीं करने चाहिए। केवल बीस मिनट तो निकालने हैं, आप अपनी कंसिस्टेंसी क्यों तोड़ रहे हैं? इतने टाइम से आपने पिछले कुछ महीनों से, एक सालों से बनाई हुई है, जैसे ही पेपर आता है आप उसको तोड़ देते हैं। मैं अपने ही लेक्चर की बात नहीं कर रहा हूँ, यदि आप किसी और चैनल से भी कोई और सब्जेक्ट पढ़ रहे हो या फिर यही सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो कंसिस्टेंसी आपको अपनी नहीं तोड़नी चाहिए। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। Kanheri caves are situated in which state? Asola Bhatti wildlife sanctuary is located in. How many Indian startups were among the hundred new startups to join the World Economic Forum's Technology Pioneers Community? Anti-Terrorism Day is observed on May 21st. It was on this day in the year 1991 that former Indian Prime Minister Dash was assassinated. तो एंटी टेररिज्म डे ये इक्कीस मई को ऑब्जर्व किया जाता है, क्योंकि इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे को ही किन फॉर्मर इंडियन प्राइम मिनिस्टर को असैसिनेट कर दिया गया था, ये आपको बताना है। अच्छा, पांचवा क्वेश्चन देखें, इससे पहले दो तीन एस्पिरेंट्स का मेरे पास अलग अलग दिन एक मैसेज आया कि जनरल अवेयरनेस को कैसे पढ़ें, खास करके लूसेंट से। तो देखिए मैं आपको बता दूं शॉर्ट में, लूसेंट पढ़ने का तरीका होता है। लूसेंट पढ़ने का तरीका ये है कि आप उसको सबसे पीछे से पढ़िए, जो मिसलेनियस जो उसमें सेक्शन है ना, वहाँ से पढ़ी जाती है लूसेंट। आप ना शुरू से पढ़िए ना बीच से पढ़िए, सबसे लास्ट में खोलिए मिसलेनियस सेक्शन जो होता है, वहाँ से शुरू करेंगे तो वो जो टेबल्स वगैरह होती है ना, वो इजीली याद हो जाती है। तो आप उनको जो है दस से पंद्रह दिन, ये भी मैंने ज़्यादा कह दिए, इनमें आप उसको कर लोगे जो मिसलेनियस सेक्शन है। आप पाओगे कि बुक का एक आपने काफ़ी अच्छा खासा पोर्शन आपने कर लिया है, उसको दो तीन बार पढ़ लीजिए, तब आपको कुछ कॉन्फिडेंस लगेगा कि हाँ मैंने लूसेंट में कुछ पढ़ा है। अब उसके बाद फिर आप आगे आइए पॉलिटी में, यदि आप वैसे एसएससी टाइप के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, फिर आइए आप पॉलिटी में। पॉलिटी पढ़ेंगे, ईजी है, जल्दी कवर हो जाएगी। और सबसे लास्ट में जाइए हिस्ट्री पर।
हिस्ट्री यदि आपको बोरिंग लगता है, समझ में नहीं आता है, तो ज़रूरी नहीं है कि पूरा ही पढ़ना है, कुछ कुछ मेन मेन चीज़ें पढ़ लीजिए। उसमें इंडियन नेशनल मूवमेंट पढ़िए केवल, छोड़ दीजिए बाकी एंशियंट हिस्ट्री, मिडिल हिस्ट्री में थोड़ा ये जो मुग़ल जो रूल है उसको पढ़ लीजिए। बाकी मॉडर्न हिस्ट्री आपको पूरा पढ़ना है, वहीं से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। जैसे जनरल साइंस में बायोलॉजी से पूछे जाते हैं ना, इस तरह से हिस्ट्री में मॉडर्न जो हिस्ट्री है उससे पूछे जाते हैं। तो ये तरीका है, शुरुआत से ही शुरुआत नहीं करनी है लूसेंट की। मिसेलिनियस पढ़िए, फिर इंडियन पॉलिटी पढ़िए, ठीक है, उसके बाद जो आप पढ़ना चाहें इकोनॉमी, ज्योग्राफी, साइंस वो पढ़िए, लास्ट में हिस्ट्री पढ़िए यदि आपको टाइम मिलता है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। How many countries are members of the international grouping called the Association of South East Asian Nation. तो आसियान जो ग्रुप है इसमें कितनी कंट्रीज हैं ये आपको बताना है। तो पांचों क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण है, आंसर जरूर कीजिएगा। साथ ही Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखिए और कोई भी आपका अगर डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.